akhileshyadav का एक बयान आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि कांग्रेस ने उत्तराखंड के उम्मीदवार घोषित करते वक्त Samajwadi Party किसी नेता से नहीं पूछा। बात करने के लिए सपा नेता सुनील साजन मौजूद हैं। akhileshyadav का बयान आपने सुना होगा, उन्होंने कहा है कि जब घोसी का उपचुनाव हुआ तो सपा ने सभी गठबंधन दलों को पत्र लिखा, उनसे समर्थन मांगा, जबकि उत्तराखंड के चुनाव जब हुए उस वक्त कांग्रेस ने सपा के किसी भी नेता से ये पूछना भी जरूरी नहीं समझा कि आप समर्थन देंगे या नहीं।
देखिए, उत्तर प्रदेश में जब घोसी चुनाव में Samajwadi Party गई तो हमारा एक ही लक्ष्य था भारतीय जनता पार्टी को हराना, और जो भी भारतीय जनता पार्टी के विचारधारा के खिलाफ विचारधारा वाले लोग थे या हमारे इंडिया गठबंधन के लोग थे, हमने सबसे पत्र लिख करके Samajwadi Party ने मदद मांगी और हम सबका धन्यवाद देते हैं कि सबने मदद की। घोसी की सम्मानित जनता ने मदद की और घोसी में भारतीय जनता पार्टी हारी नहीं, बहुत ज्यादा मतों से हारी। लेकिन जहां तक सवाल उत्तराखंड के चुनाव का है तो मुझे लगता है कांग्रेस को ये लग रहा होगा कि हमको किसी की मदद की जरूरत नहीं है, या उन्होंने ये समझा होगा कि किसी की कोई स्थिति नहीं है कि हमारी मदद कर सकें, तो उन्होंने मदद नहीं मांगी। चुनाव हार गए, ठीकरा Samajwadi Party पर। अगर आपको Samajwadi Party से लग रहा था कि Samajwadi Party हमको चुनाव हरा सकती है, तो अगर हम उत्तर प्रदेश में कांग्रेस से मदद मांग सकते थे तो उत्तराखंड में कांग्रेस की मदद कर सकते थे। लेकिन मदद तो तभी करेंगे ना जब कोई मदद मांगेगा, कि जबरन चले जाएंगे नहीं हम आपकी मदद कर रहे हैं।
अजय राय जो ये नए यूपी के चीफ हैं कांग्रेस के, उनके आए दिन नए बयान आ रहे हैं सामने। अभी उन्होंने हाल ही में कहा कि कांग्रेस तो अस्सी के अस्सी लोकसभा सीटें जीत सकती है।
नहीं, अगर कांग्रेस के अध्यक्ष को लग रहा है, राज्य के अध्यक्ष को, कि कांग्रेस 80 के 80 सीटें जीत सकती है, तो मैं तो राहुल गांधी जी से अनुरोध करूंगा, खड़गे जी से अनुरोध करूंगा कि उनको पूरे देश में घुमाएं। अकेले ही कांग्रेस जीत जाएगी, बीजेपी जीरो हो जाएगी। मुझे लगता है कि, आ, कांग्रेस के राष्ट्रीय नेतृत्व को अपने छोटे नेताओं को बयान देने पर प्रतिबंध लगाना चाहिए, क्योंकि इंडिया परिवार बना है, गठबंधन बना है और सबकी एक ही इच्छा है कि कैसे इंडिया गठबंधन सरकार बनाए और देश से बीजेपी की सरकार हटे, क्योंकि इंडिया गठबंधन मुद्दों पर बना है। लोकतंत्र बचा रहे, संविधान बचा रहे, किसान की तरक्की हो, पिछड़े दलितों का हक न मारा जाए, मुसलमानों से नफरत न की जाए।
लेकिन कांग्रेस नेता उत्तराखंड को लेकर कह रहे हैं कि पुरानी बातें भूलकर आगे बढ़िए।
नहीं, ये अच्छी बात है। मुझे लगता है कि, अ, ये अच्छी बात है कि जब नया गठबंधन बना है तो पुराने बातें भूलकर आगे बढ़ना चाहिए। और जो भी कांग्रेस का नेता या बयान दे रहा है, मैं उससे अनुरोध करूंगा कि अपने दूसरे नेताओं को भी ये बात समझा दें।
कि पुरानी बातें छोड़कर आगे बढ़ें।
अच्छा, रमेश बिधूड़ी वाला इतना बड़ा कांड होता है, बीजेपी उनसे नोटिस देती है, जवाब मांगती है और अब एक नई जिम्मेदारी दे देती है।
देखिए, रमेश बिधूड़ी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रवादी नेता हैं और बीजेपी का जो राष्ट्रवाद है वो हमारे आपके राष्ट्रवाद जैसा नहीं है। बीजेपी का वो राष्ट्रवादी है जो गाली गलौज करे, जो बलात्कार करे, जो देश की खिलाड़ियों को छेड़े, उन, उनके साथ जबरदस्ती करे, वो लोग राष्ट्रवादी हैं। जो सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार कर जाए, जो सबसे ज्यादा झूठ बोल जाए, जो दंगे करा दे, जो दंगों में शामिल हो, वो राष्ट्रवादी हैं। तो ऐसे राष्ट्रवादियों को भारतीय जनता पार्टी हमेशा उत्साह बढ़ाती है। वही काम बिधूड़ी के साथ किया है। जिस बिधूड़ी को सजा देनी चाहिए थी, जिसकी सदस्यता खत्म करनी चाहिए थी और प्रतिबंध लगाना चाहिए था कि इस तरीके की भाषा इस्तेमाल करने वाले व्यक्ति की जगह कम से कम देश की लोकसभा में नहीं है, उसको आप प्रभारी बना करके बीजेपी का झंडा बुलंद करने के लिए आपने लगा दिया। इससे साबित होता है बिधूड़ी जैसे राष्ट्रवादी भारतीय जनता पार्टी में भरे पड़े हैं।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ सुनील साजन। इन्होंने कहा है कि कांग्रेस को भी दिल बड़ा करना पड़ेगा और अपने नेताओं को, केंद्रीय नेतृत्व को समझाना पड़ेगा। जिस तरह के बयान वो देते हैं, कहते हैं कभी पूरे यूपी जीत लेंगे तो कभी पूरा देश अकेले के दम पर जीत लेंगे। कैमरामैन नीरज के साथ समर्थ श्रीवास्तव, लखनऊ, आज तक।